Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूँ निधि। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मुंबई की स्ट्रीट पे मिलने वाला बहुत ही टेस्टी और फेमस masala khichiya papad की रेसिपी। आज हम दो अलग-अलग तरीके से masala खीचिया पापड़ को बनाएंगे। ये रेसिपी आप सबको बहुत ही पसंद आएगी और ये इवनिंग स्नैक्स है और ओनली फाइव मिनट्स में बनके तैयार हो जाता है। तो चलो फ्रेंड्स, इस मज़ेदार सी रेसिपी को स्टार्ट करें। रेसिपी पसंद आए तो इसे एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से मुझे आपके लिए ढेर सारी नई नई रेसिपी लेके आने के लिए मोटिवेशन मिलता है। तो फ्रेंड्स, लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलो फ्रेंड्स, इस मज़ेदार से रेसिपी को स्टार्ट करें। सबसे पहले हम यहाँ पे खिचिया पापड़ को लेंगे। यहाँ पे मैंने चावल के आटे के जो खिचिया पापड़ रहते हैं इसका इस्तेमाल किया है। आपको ये खिचिया पापड़ मार्केट में बहुत ही इजीली मिल जाएगा। सबसे पहले हम यहाँ पे खिचिया पापड़ को रोस्ट करेंगे। इसके लिए यहाँ पे गैस के अंदर जो सबसे छोटा वाला बर्नर रहता है इसका मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है। और गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल स्लो कर देंगे और स्लो फ्लेम पे हमें इसे रोस्ट करना है। खिचिया पापड़ को यहाँ पे हमें इस तरह से उलट पुलट करते हुए रोस्ट करना है। आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि खिचिया पापड़ जल नहीं जाना चाहिए। जो अगर आपका खिचिया पापड़ जल जाएगा तो इसका कड़वा टेस्ट लगेगा। तो आपको यहाँ पे खास ध्यान रखना है कि इसे फटाफट उलट पुलट करना है और इसे रोस्ट करना है। यहाँ पे मैंने एक खिचिया पापड़ को रोस्ट करके तैयार कर लिया है। इसी तरह से हम दूसरा खिचिया पापड़ को भी रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने दो खिचिया पापड़ को रोस्ट करके तैयार कर लिया है। अभी हम एक खिचिया पापड़ को फ्राई करेंगे। इसके लिए यहाँ पे मैंने गैस के ऊपर ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है और इसके अंदर हम एक खिचिया पापड़ को डाल देंगे। ये खिचिया पापड़ मैं मार्केट से नहीं लेके आई हूँ, मैंने घर पे ही बनाया है। इसकी रेसिपी भी आपको चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा, तो मैं आपके लिए ज़रूर लेके आऊँगी। यहाँ पे मैंने दो खिचिया पापड़ को फ्राई करके तैयार कर लिया है। यहाँ पे हमें कुछ सब्जियों को चॉप करके लेना है। वन बाउल जितना यहाँ पे मैंने पत्ता गोभी को लिया है, वन बाउल जितना यहाँ पे मैंने टमाटर को लिया है और वन बाउल जितना यहाँ पे मैंने ककुम्बर को लिया है और थोड़े से फ्रेश धनिया पत्ती को कट करके तैयार किया है।
सबसे पहले हम यहाँ पे फ्राई किए हुए खिचिया पापड़ का masala papad बनाएंगे। इसके लिए यहाँ पे हम दोनों हाथों की मदद से इस तरह से इसे तोड़ देंगे और इसके ऊपर हम पत्ता गोभी को डालेंगे। वेजिटेबल यहाँ पर आप अपने मनपसंद कोई भी ले सकते हो। अभी हम थोड़े से ककुम्बर को डालेंगे और थोड़े से टमाटर को भी डालेंगे। वेजिटेबल की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हो। अभी हम इसके ऊपर चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे और थोड़ी सी लाल मिर्च को भी हम इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे। आपको जितना तीखा पसंद हो इसके हिसाब से आप यहाँ पर कम ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पे मैंने धनिए और पुदीने की चटनी को बना के तैयार किया है। वो चटनी को हम इस तरह से इसके ऊपर डाल देंगे। आपको जितना तीखा पसंद हो इसके हिसाब से आप यहाँ पर डाल सकते हो। अभी हम इसके ऊपर फ्रेश फ्रेश धनिया पत्ती को डालेंगे और थोड़ा सा नींबू भी इसके ऊपर निचोड़ेंगे। आपको जितना खट्टा पसंद हो इसके हिसाब से आप यहाँ पर डाल सकते हो। अभी हम इसके ऊपर बारीक वाली सेव को डालेंगे। अगर आपको चीज़ वाला masala khichiya papad पसंद है तो आप इसके ऊपर चीज़ को भी ग्रेट करके डाल सकते हो। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप यहाँ पे स्किप भी कर सकते हो। यहाँ पे मैं चीज़ वाला masala khichiya papad बना रही हूँ, इसीलिए मैंने यहाँ पे प्रोसेस चीज़ को ग्रेट करके डाला है। यहाँ पे हमारा फ्राई masala khichiya papad बनके तैयार हो चुका है। ये masala khichiya papad को आपको तुरंत बना के तुरंत ही खाना है, नहीं तो नीचे से ये सौगी हो जाता है तो फिर खाने में मज़ा नहीं आता है। तो ये बात का आपको खास ध्यान रखना है। अभी हम जो खिचिया पापड़ को रोस्ट करके तैयार किया है इसे हम लेंगे और इसके ऊपर यहाँ पे हम घी को डालेंगे। आप यहाँ पे बटर का भी यूज़ कर सकते हो और बटर आप यहाँ पर यूज़ कर रहे हो तो आपको इसे मेल्ट करके इसके ऊपर डालना है। दोनों खिचिया पापड़ के ऊपर हम इस तरह से घी को लगाएंगे और हाथों की मदद से हम इसे भी तोड़ देंगे। दोनों खिचिया पापड़ को हमें तोड़ के यहाँ पे प्लेट के ऊपर अरेंज कर देना है और सबसे पहले हम यहाँ पे पत्ता गोभी को डालेंगे, थोड़े से ककुम्बर को डालेंगे, टोमेटो को डालेंगे और इसके ऊपर हम चाट मसाले को स्प्रिंकल करेंगे और थोड़ी सी लाल मिर्च को भी हम स्प्रिंकल करेंगे इसके ऊपर। नींबू को हम इसके ऊपर निचोड़ेंगे और ग्रीन चटनी को डालेंगे, फ्रेश धनिया पत्ती को डालेंगे और थोड़ी सी सेव को हम इसके ऊपर डालेंगे और थोड़ा सा चीज़ भी हम ग्रेट करके इसके ऊपर डाल देते हैं। यहाँ पे हमारा सुपर टेस्टी चटाकेदार masala khichiya papad बनके तैयार हो चुका है। मुंबई की स्ट्रीट के ऊपर जो मिलता है masala खीचिया पापड़, वो खिचिया पापड़ को रोस्ट करके ही बनाते हैं, लेकिन आप फ्राई किए हुए खिचिया पापड़ से भी बनाओगे तो भी बहुत ही टेस्टी लगता है, एकदम सुपर सॉफ्ट लगता है। तो आप इसे भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरी चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या सोच रहे हो, फटाफट से मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी फ्री है। तो मैं निधि आपको फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड हैप्पी कुकिंग।